आज आपको बताएंगे आपके मोबाइल से play store अगर डिलीट हो गया है तो वापस आप कैसे उसको इंस्टॉल करेंगे उसके बारे में बात करेंगे। ऐप्स की जो ऑप्शन है वहाँ जाके भी आपको ढूंढने से भी नहीं मिलता है, तो आप लोग जो है इस वीडियो को देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले हम लोग मोबाइल में जो सेटिंग है सेटिंग को ओके कर लेंगे। ओके करने के बाद इस तरह का सेटिंग आएगा। अब इस सेटिंग में आप लोगों को ढूंढ लेना है ऐप्स बोल के एक ऑप्शन है, उस ऑप्शन को आप लोगों को ढूंढ लेना है या फिर ऊपर जो है सर्च करके भी आप इसको निकाल सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा हम नीचे की तरफ ले जाते हैं और नीचे की तरफ ले जाने के बाद आप लोगों को ये देखिए ऑप्शन मिल जाएगा ऐप्स का। यहाँ आने के बाद आप लोगों को ऊपर सिस्टम ऐप्स सेटिंग यहाँ आपको ओके करना है या फिर ऐप्स मैनेजर जो भी ऑप्शन है, सभी मोबाइल का एक ही ऑप्शन है, आपको जाके ओके करना है। ओके करेंगे तो इस तरह का आपको बहुत सारे ऐप्स दिखाई देगा। तो यहाँ जो है सभी तरह का जो मोबाइल का ऐप्स है वो रहता है, वो डिलीट नहीं होता है। तो देखिए यहाँ सर्च करने के बाद भी यहाँ play store नहीं दिखाई दे रहा है। आपके मोबाइल में भी कभी कभी ऐसा हो सकता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ अगर सर्च लिस्ट में अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो ऊपर देखिए थ्री डॉट का एक निशान दिखाई दे रहा है। थ्री डॉट के निशान के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ ओके करना है। Show all apps, show all apps पर आपको क्लिक करना है। शो ऑल ऐप्स क्लिक करने के बाद और भी जितने भी हाइड ऐप्स था वो सब इसमें आ जाएगा, यहाँ लिस्ट में आपका आ जाएगा। अब यहाँ सर्च कीजिएगा या फिर आप ढूंढ के निकाल सकते हैं तो निकाल लिए, नहीं तो आप यहाँ Google Play Store लिख के या फिर जो भी ऐप्स अगर आप लेना चाहते हैं तो ये देखिए यहाँ दिखाई दे रहा है Google Play Store और यहाँ डिसेबल का एक ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है। तो इसको जो है हम लोग ओके करेंगे। ओके करने के बाद इस तरह का आ जाएगा। अब नीचे यहाँ देखिए एनेबल का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। एनेबल का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है इस ऑप्शन पर आप क्लिक कीजिएगा। एनेबल ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद ये देखिए एनेबल हो गया और ग्रीन दिखा रहा है। अब आप इसको बैक करके आपके होम स्क्रीन पर जाके आप Google Play Store के देख पाएंगे। तो बैक कर देते हैं और जाते हैं होम स्क्रीन पर। तो ये देखिए होम स्क्रीन पर अगर हम सर्च करेंगे Google Play Store, तो ये देखिए आ गया। तो अगर आपको नहीं मिल रहा है ऐप्स के लिस्ट में तो आप जो है जिस तरह से दिखाया है उस तरह से कीजिए। जो भी ऐप्स आपको चाहिए, जो मोबाइल का सिस्टम का ऐप्स है वो आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। सिस्टम ऐप्स कभी भी डिलीट नहीं होता है, वो जो है डिसेबल हो जाता है। आप इस तरह से लिस्ट में जाके एनेबल करके दोबारा डिलीट हुए ऐप्स को आप वापस ला सकते हैं। मोबाइल और डीटीएच से जुड़े इसी तरह की और भी अपडेट्स चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।